13 जुलाई पिछले 24 कंटा में सभी जिला में मस्तवदा प्रेसेस में हलका से मधम बारिश कुछ-कुछ जिला में एक दो जागा करके हेवी टू भेरी हेवी रेंफॉल हुआ है साथ वेस्ट मोंशन एक्टिव है और हैस्ट रेंफॉल था कंटा माल डिस्टिस का चाकाबाद 139.0 mm चाश्रीकुदा का लखवनपूर 106.2 mm शंबलपूर का शंबलपूर में 103.4 mm कंटा माल डिस्टिस का फिरिंगिया 95.2 mm अभी हमारा सीजनल जो स्थीती वारिश का आया है 1 जून से 14 जूलाई तक टोटल रेंफॉल हुआ है 341.1 mm शाहवी किष्णमाई तक है 345.5 mm एक पोतिशत कम है तो शाहवी क्रेंज में है अभी हमारा छेव जिला में एक्सेज रेंफॉल हुआ है बोध धिनकेनाल, कंदमाल, मनकंगिरी, नुवापरा, राइगरा 17 डिस्टिक्स में शाहवी केटागोरी में है और 7 डिस्टिक्स में डेफिशेंसी केटागोरी में है पूरी में 42, कंदमाल 32 डिस्टिक्स में बाकि डिस्टिक्स में मर्जिनल है अभी हमारा ये डेफिशेंसी जो है मेंली जून काई था जुलाई में जो बारिश हुआ है 1st July से 14 July तक 25 districts में एक्सेस बारिश हुआ है 5 districts में शाहभिक काटगोरी में है स्टेट का टोटल एनफाल हुआ है 209.8 1st July से 14 July तक इस चोबाइक पिरियोड का शाहभिक है 136.2 mm तो 54% एक्सेस बारिश हुआ है काल का जो लो प्रिशार एरिया साउथ कोस्टल विशार नेवरूड एरिया में है था अभी आवाना नर्थ तुरिशा अनर्जर्निंग एरिया में है इसका प्रोभाब में next 24 hours में heavy to very heavy rainfall कुछ जिला में होने का chances है और शाभी जिला में हलका से मुद्धम बारिश रहने का chances है heavy to very heavy rainfall का ज्यादा possibility है कोटोग, धेनकनाल, चाजपूर, केउंज़र, मुहिर्भांच, भरागार, मुहापरा, संबलपूर नर्थ तुरिशा का बाकी शाभी districts में heavy rainfall का एक दुजागा में possibility है साथ तुरिशा का बोरांगीर, कलाहंडी, खुर्दा, पूरी, नवरंगपूर, कुरापूर, मलकानगीरी, बोध, फ्रुनपूर ये सब डिस्टिक्स में एक दो जगा करके heavy rainfall हो सकता है काल 15, रुसकाबाद 16 में भी हमारा most of the places में हलका से मुद्धम बारिश रहेगा इसमें many places में एक rainfall और एक दो जगा करके heavy rainfall हो सकता है भोबनेश्टर सीटे में चेनरले एक लावड़ी स्कारिक, उस स्पेल्स में हलका से मुद्धम बारिश एक दो इंटेन्स स्पेल भी हो सकता है